हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं कटोरी केक, जिसे हमें कटोरी में ही बनाना है, कटोरी में ही खाना है, लेकिन खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ एक बोल लेंगे, उसमें दही डालेंगे। अब इसमें चीनी डालेंगे। मैंने यहाँ ब्राउन शुगर लिया है, आपके पास जो हो आप वो ले सकते हैं। अब इसमें हम दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे। आप इसके जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक विस्कर से। ये देखिए, ये मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम फ्लेवर के लिए थोड़ी सी हरी इलायची कूट कर डालेंगे। इसे भी मिक्स कर लेंगे हम अच्छे से। अब इसमें हम थोड़ा सा मिल्क पाउडर डालेंगे। मिल्क पाउडर डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा सूजी डालेंगे। इसमें एक बार में हमें नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। ऐसे भी मिक्स करेंगे अच्छे से। ये देखिए मैंने सारा डाल दिया है इसमें। अब सारे मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। इसका एक स्मूथ सा बैटर हमें बना लेना है। ये देखिए ये पेस्ट अभी थोड़ा गाढ़ा है, इसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप पानी की जगह दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया, बैटर अब रेडी है। अब इसे ढक कर हम 10 से 15 मिनट के लिए फूलने के लिए रख देंगे। ये देखिए 15 मिनट हो चुके हैं, बैटर हमारा अच्छे से फूल चुका है। सूजी ने पूरी पानी को अच्छे से ऑब्जर्व कर लिया है। सूजी अच्छे से फूल चुकी है अब, लेकिन ये बैटर अभी थोड़ा गाढ़ा है, इसे हमें थोड़ा पतला करना है। तो इसमें हल्का सा हम पानी फिर से डालेंगे। ज़्यादा पतला नहीं करना है हमें, ना ही ज़्यादा गाढ़ा रखना है ये, वरना अच्छे से फूलेगी नहीं। ये देखिए इस तरीके से ये बैटर हमारा तैयार है। अब बस इसी तरीके का बैटर हमें चाहिए। अब इसमें हम थोड़े से कटे हुए काजू बादाम डालेंगे, इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैंने थोड़ा सा टूटी फ्रूटी डाला है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास हो तो आप डालें, नहीं तो कोई नहीं, आप ऐसे भी बना सकते हैं। अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिएगा। ये देखिए इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम हाफ टी स्पून मीठा सोडा डालेंगे और इसे अच्छे से चलाते हुए हम पूरा अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए, यहाँ मैंने दो कटोरी लिया है, मैंने इसे मैंने ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब इसमें हम बैटर डालेंगे। बैटर हमें पूरा नहीं डालना है, भरना है, क्योंकि ये फूलेगी भी, इसलिए हमें आधा ही डालना है। देखिए, मैंने दोनों कटोरी में डाल लिया है बैटर। अब इसके ऊपर थोड़े से कटे हुए काजू बादाम डालेंगे, थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डालेंगे। ये देखिए, मैंने इसे डाल दिया है। अब यहाँ मैंने पहले से ही कढ़ाई रखा था उसे प्री हीट होने के लिए। ये अच्छे से प्री हीट हो चुकी है। अब इसमें हम दोनों कटोरी को रख देंगे। अब इसे ढककर हम 10 से 12 मिनट तक पकने के लिए रख देंगे। तब तक हम इसका सिरप तैयार कर लेते हैं। यहाँ यहाँ पर मैंने एक तड़का पैन लिया है, उसमें मैंने दो चम्मच चीनी डाली है। थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे और उसे हम बॉईल होने देंगे। यहाँ हमें, यहाँ मैंने थोड़ा सा इसमें केसर के धागे डाले हैं, इससे इसका फ्लेवर और कलर दोनों ही अच्छा आएगा। ये देखिए, ये चीनी अब मेल्ट होने लगी है। इसमें थोड़ा सा हम वनीला एसेंस डाल देंगे, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इसके जगह आप रोज़ वाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे हम हल्का बॉईल करेंगे। बस हमें चीनी को मेल्ट करना है, इसका चाशनी नहीं बनाना है हमें। ये देखिए, चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, ये तैयार है अब। चलिए अब केक को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, केक बहुत अच्छे से फूल चुकी है। अब इसे हम एक टूथपिक से डालकर चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल क्लीन निकला है, इसका मतलब बैटर बहुत अच्छे से पैक पक चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे। ये देखिए, मैंने इसे निकाल लिया है। ये कितना अच्छा केक बनकर तैयार हुआ है। अब इसके ऊपर हमने जो सिरप तैयार किया था उसे डाल देंगे। इससे ये एकदम अंदर से पूरा जूसी हो जाएगा और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। ये देखिए, मैंने सारा सिरप इसके ऊपर डाल दिया है। अब इसे मैं कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए, केक कितना अच्छा अंदर तक पक के तैयार हुआ है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइएगा आपको मेरी ये recipe कैसी लगी।